हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं doctor APJ Abdul Kalam technical universities के एडमिशन्स के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आप इस यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेना चाहते हैं तो Eligibility क्राइटेरिया आपको कैसे चेक करना है, कौन-कौन से सब्जेक्ट चूज़ करने हैं, फॉर्म्स को लेकर सब हम इसमें एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले तो आपको CUET की साइट पे विजिट करना है, C U at dot Samarth dot A C dot in. जैसे ही आप CUET की साइट पे विजिट करेंगे इस तरीके से पेज आ जाएगा। यहाँ पे आपको होम का ऑप्शन दिख रहा होगा और यहाँ पर आपको पेंसिल्स वाले आइकन, आपको जस्ट इस आइकन्स पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको यूनिवर्सिटीज़ की लिस्ट देखने को मिल जाएगी। तो जस्ट यूनिवर्सिटीज़ पे आपको क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको doctor APJ Abdul Kalam technical universities को आपको चेक करना है, जो कि आपको स्टेट यूनिवर्सिटीज़ की लिस्ट में देखने को मिल जाएगा। ये रहा, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, जस्ट यहीं पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे नेक्स्ट पेज आप पहुंच जाएंगे और यहाँ पे आपको यूनिवर्सिटी वेबसाइट्स का लिंक और Eligibility क्राइटेरिया देखने को मिल जाएगा। जैसे आप बीटेक एग्रीकल्चर में या फिर बीटेक बायोटेक्नोलॉजी में एडमिशन लेना चाहते हैं तो जनरल टेस्ट एग्रीकल्चर आपको ये सब्जेक्ट चूज़ करने हैं बीटेक एग्रीकल्चर के लिए, बीटेक बायोटेक्नोलॉजी के लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या फिर मैथमेटिक्स, ठीक है, बी फार्मेसी, सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दे रखी है। तो किसके लिए आपको कौन से सब्जेक्ट चूज़ करने हैं यहाँ पे आपको मेंशन है, तो आपको अच्छे से चेक कर लेना है जिस कोर्स में आप अप्लाई करने जा रहे हैं उस कोर्स का Eligibility क्राइटेरिया क्या है, ठीक है। Eligibility क्राइटेरिया फुलफिल करेंगे तभी आपको एडमिशन्स दिया जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। अब दो ज़रूरी चीज़ें आपको क्या ध्यान रखनी है। पहली चीज़, आपको CUET का फॉर्म फिल करना है, जो कि फर्स्ट वीक ऑफ फेब में जो है रिलीज़ होने के चांसेस हैं। फॉर्म जब रिलीज़ होगा उसमें आपको वही सब्जेक्ट चूज़ करने हैं जो यूनिवर्सिटीज़ की रिक्वायरमेंट है। कितनी भी यूनिवर्सिटीज़ आप CUET के फॉर्म में सेलेक्ट कर सकते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। कोशिश करना है ज़्यादा से ज़्यादा डोमेन पेपर लें। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, आपने CUET का फॉर्म फिल कर दिया, CUET का एंट्रेंस दे दिया, CUET का रिजल्ट आ गया, उसके बाद आपको सेपरेट यूनिवर्सिटीज़ का फॉर्म भी फिल करना है। अगर आपने सेपरेट यूनिवर्सिटीज़ का फॉर्म नहीं फिल करा तो भी आप एलिजिबल नहीं होंगे एडमिशन्स के लिए, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। सेपरेट यूनिवर्सिटीज़ जो फॉर्म अपना रिलीज़ करती है वो जहाँ तक है रिजल्ट के बाद रिलीज़ होंगे, लेकिन इस ईयर चांसेस है कुछ यूनिवर्सिटीज़ पहले फॉर्म रिलीज़ कर दें, तो अगर फॉर्म पहले रिलीज़ हो जाएगा तो वो भी आपको वीडियो बना के अपडेट कर दिया जाएगा। Thank you.